हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस खास सेशन में। कैसे हैं आप सभी लोग? आज दोस्तों हम लोग पढ़ने वाले हैं SBI clerk का डे वन। आज से शुरुआत करेंगे। 45 डेज के इस पूरी की पूरी सीरीज में दोस्तों हर दिन क्या जरूरी है पढ़ना, ये दोस्तों हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। आज आप में से सभी बच्चे जो बिल्कुल नए हैं ना, बिल्कुल डे वन है, आप सारे के सारे बच्चे सबसे पहले ना ये वाला सेशन जरूर देखिएगा। ये मैंने आप लोगों के लिए किया था SBI clerk के लिए 45 डेज की कंप्लीट स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, क्योंकि जब आप एक बार स्ट्रैटेजी देख लेंगे दोस्तों तो आपको ये पता चलेगा कि आप 45 डेज में क्या-क्या, किस-किस दिन कैसे-कैसे पढ़ना है, मॉक पेपर लगाने होते हैं वो कैसे-कैसे लगाने हैं, सोर्सेस क्या है, प्रीवियस ईयर पेपर क्या है, काफी सारी चीजें मैंने बताई हैं which are very very important, जिसको आपको ऑन अ रेगुलर बेसिस करनी है। मैं आपको एक बात बता दूं, जब आप ये कर रहे होंगे तो इसके साथ साथ एक ये वाला सेशन और है, क्योंकि 45 दिन में आप पढ़ोगे, 21 डेज का एक चैलेंज भी होगा। ये चैलेंज दोस्तों वाली सेशन में डेली कराता हूं, ये मॉर्निंग में सात बज के पचास मिनट पर दोस्तों मैं डेली कराता हूं इसे, है ना। अब ये जो सेशन होता है 10 मिनट का होता है, इसमें ये तीन चीजें आप याद कर लोगे, क्योंकि ये चीजें दोस्तों मैं नहीं कराऊंगा, है ना। जैसे रूट वर्ड हो गए, होमोफोन्स हो गया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये आपको खुद से याद करने हैं। तो सोर्सेज मैंने बता रखा है, आपको यहां से याद करना है। बात रही अभी वोकैबुलरी इंप्रूवमेंट की, जैसे कि इडियम फ्रेज हो गई है ना, उसी में फ्रेजल वर्ब हो गई, और बाकी एंटोनम सिनोनम के क्वेश्चंस बन गए। ये सारे के सारे आपको द हिंदू में आप पढ़ते हो ना, रेगुलर बेसिस पे रीडिंग करते हो, बस वहां से इंप्रूव हो जाएगी। ये सारे के सारे बच्चे बाबू आप ये बात याद रखिएगा। तो ये सोर्सेज है, आज डे वन है, पहला दिन है, इसलिए मैं ये सोर्सेज आपको बता रहा हूं। ये आप रेगुलर बेसिस पे करो, जिसके लिए मैं आपको बार बार पिंच नहीं करूंगा, ये आपको खुद से करना है। जब आपके पास टाइम मिलेगा तब पढ़ना है, इट्स नॉट नेसेसरी कि उसका एक ही टाइम फिक्स करना है, तो आपको जब टाइम मिलेगा तब पढ़ना है। दूसरा, मैंने एक वीडियो और किया आप लोगों के लिए कि क्या आपका टाइम टेबल होना चाहिए, एक परफेक्ट शेड्यूल क्या होना चाहिए, वो शेड्यूल दोस्तों वो वाला वीडियो भी देख लेना, तो आपको पहले से एकदम एकदम क्लैरिटी रहेगी डे वन से कि हाँ मेरे को ये पढ़ना है, ऐसे ऐसे करके पढ़ना है। कोई भी उसका टाइम फिक्स सबके लिए मैं नहीं बता सकता हूं, ये आप ही को तय करना है, क्योंकि हर एक स्टूडेंट के पास अलग-अलग टाइम होगा, है ना। ऑनलाइन क्लास का ये तो बेनिफिट है, लाइव देख सकते हो लाइव देखो, रिकॉर्डेड देख सकते हो रिकॉर्डेड देखो, कैसे भी करके देखो, बट अपने अकॉर्डिंग देखो। समझ गए ना बाबू सब लोग? मुझे एक बार बोल दो जी सर समझ गए, डन, ठीक है। तो ऐसे करके तो हम लोग ये करने वाले हैं। अब आज क्या है, आज हमारा डे वन है, ठीक है। अब डे वन के साथ साथ दोस्तों, जब आप डे वन पे यहां पर आ रहे हो, हम हर दिन यूट्यूब पर क्लास नहीं करेंगे। पहली बात मेरी सुनिए, 45 दिन जो हम पढ़ेंगे, 45 दिन का पढ़ने का मतलब क्या है, ये जो हर दिन है, हर दिन यूट्यूब पे नहीं पढ़ोगे। आज जैसे आज मैं करा रहा हूं डे वन, तो हम इसे ऑल्टरनेटिव डेज पे पढ़ेंगे। डे वन पे मैंने पढ़ा है, डे टू में हम यहां नहीं पढ़ेंगे। डे टू पे आपको खुद से करना है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जिसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। आप इतना समय मत दे देना यूट्यूब पर कि आपका यूट्यूब यूट्यूब पर ही टाइम चल जाता जा रहा है और कोई बेनिफिट ही नहीं हो।
आपके पास लिमिटेड समय, उस लिमिटेड समय का इस्तेमाल करना। दसियों दसियों घंटे पढ़ना नहीं, पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। लिमिटेड समय पढ़ना है और यूट्यूब पर या किसी भी वीडियो को देखना है, दिन में एक घंटे देख लोगे, दैट इज सफिशिएंट। बट क्या क्या देखोगे, ऐसे थोड़ी ना कि एडिटोरियल भी पढ़ रहे हो, ये भी पढ़ रहे हो, अरे पढ़ते ही जा रहे हो, सिर्फ यूट्यूब पर ही देखते जा रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं करनी, ये गलती नहीं करनी। वो इस वजह से मैं बोल रहा हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी कितना सब कुछ करा चुका हूं, इस वजह से आपको जरूरत नहीं है। अगर ये शुरुआत होती साल की तो मैं जरूर पढ़ा रहा होता, लेकिन इस साल की शुरुआत से लेकर अब तक मैंने बहुत कुछ कराया हुआ है। इसी वजह से मैं चाहता हूं कि आप ना रेगुलर बेसिस पर यूट्यूब पर क्लास मत लेना। यूट्यूब पर आज मैंने क्लास लगाई तो एक दिन का गैप लो, फिर दूसरे दिन क्लास होगी। वो जो गैप होगा उस गैप में आपको खुद से पढ़ना है, क्योंकि जब तक आप खुद से नहीं करोगे, खुद से याद नहीं करोगे, तो वो चीजों में आपको समझ में नहीं आएगा, ना ही आप दोस्तों अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाओगे। तो मुझे बताओ ये प्लान सबके लिए समझ में आ रहा है ना? 45 डेज का मतलब ही नहीं 45 आपको मेरे साथ ही डेली पढ़ना है, वो तो हम हर बार करते ही हैं, वो तो करेंगे ही करेंगे, बट लिमिटेड तौर पर। कल हालांकि मैंने क्लास लगाई हुई है, आज पहला दिन है, कल भी मैंने क्लास लगाई और आज जो भी कुछ मैं दोस्तों पढ़ाऊंगा कल मैं इसका टेस्ट लूंगा। सुनो, जब जब मैं आपका टेस्ट लूंगा तो टेस्ट लूंगा मैं Unacademy पर स्पेशल क्लास में, क्योंकि उसमें पोल होता है। और कल ना टेस्ट लेंगे तो टेस्ट में मैंने कुछ गिफ्ट भी रख रखा है। सुनो क्या है टेस्ट में, मैंने दोस्तों कुछ गिफ्ट रख रखा है, और गिफ्ट ये है कि जो भी बच्चा टेस्ट में फर्स्ट सेकंड थर्ड आएगा या Unacademy की किताब है जहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। वैसे प्रैक्टिस करने के लिए तो आप कहीं कोई भी किताब ले सकते हो और इतनी सारी पीडीएफ है वो भी कर सकते हो, बट हाँ अगर आप फर्स्ट सेकंड थर्ड आएगे आओगे तो ये किताबें मैं भिजवाऊंगा आपको, है ना, टॉप थ्री को, वन टू थ्री। तो ये टेस्ट लेंगे हम कल। तो आज की क्लास को बढ़िया से देखना, पूरे तरीके से देखना अच्छे से, ठीक है ना सभी लोग। पहले बताओ बढ़िया ये बात, मेरा प्यारा सा दिल आपके लिए, एक प्यारा सा हार्ट आप सब लोगों के लिए, ताकि आप सब बच्चे बढ़िया से प्यारे तरीके से सीखते जाएं अच्छे से। शुरुआत करते हैं सेशन में, लाइक बटन पे प्रेस कर दो आप सारे के सारे बच्चे, एवरीवन। आइए पढ़ना शुरू करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हमारे सामने क्वेश्चंस हैं और ये ग्रामर के क्वेश्चंस। आप लेवल देखना कि किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं ताकि आपको पता चले। SBI clerk होता ना जो बाबू, वो आईबीपीएस क्लर्क के जैसा ही होता है। तो पहले मैं थोड़ा आपको टाइम देता हूं और इस टाइमर के हिसाब से आपको समझने की कोशिश करनी है क्या इसका सही आंसर होगा। आई एक्सप्लेन देन, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। चलिए डू इट. इसे करेंगे आप सारे के सारे बच्चे बाबू, सभी लोग करेंगे इसे, देखो जरा सब लोग करें इसे। और इस क्वेश्चन का आंसर करना भी शुरू कर दिया काफी सारे बच्चों ने। देखिए, द कमिटी हैज डिसाइडेड, कमिटी ने डिसाइड कर लिया है। कमिटी जो शब्द है दोस्तों ये सिंगुलर और प्लूरल दो तरीके से यूज होता है। जब कमिटी सारे काम एक साथ कर रही होती है, जब ये एक साथ कर रही होती है कॉन्क्लूसिवली, तब दोस्तों ये सिंगुलर की तरह यूज हो रही होती है। लेकिन जब इनकी डिसीजन और बाकी सारे काम एक साथ नहीं होते, अलग-अलग होते हैं, कि इनके डिसीजन अलग-अलग हैं या कोई भी चीज है जो अलग-अलग है, तब दोस्तों यही कमिटी वर्ड प्लूरल की तरह यूज हो जाता है। तो सबसे पहली चीज ये आप लोगों ने नोट कर लो, जो भी मैं पॉइंट आपको बताता जाऊं ना दोस्तों नोट जरूर करते जाना। तो पहला पॉइंट ये नोट कर लेना। तो कमिटी हैज डिसाइडेड, कमिटी ने डिसाइड किया है, तो डिसाइड किया तो सबने मिलकर कोई काम किया है तो सिंगुलर माना जाएगा, यानी ये बिल्कुल ठीक है। हैज डिसाइडेड, क्या डिसाइड किया है? दैट एवरी मेंबर्स, तो जैसे दिखा आपने एवरी मेंबर्स, तो यही गलती है। रूल हमारा अगला ये याद रखना है कि कहीं लिखा है E V E R by every या कहीं लिखा हुआ है ई ए सी एच ईच, तो इनके बाद जब कभी भी दोस्तों नाउन आता है ना, तो नाउन हमेशा ये सिंगुलर ही आता है। कैसा आता है? सिंगुलर ही आता है, ध्यान रखेंगे एवरीवन, जो नए बच्चे सब लोग ध्यान रखना। तो वही गलती आ गई, एवरी मेंबर्स दिया है, ये प्लूरल दिया है दोस्तों, ये गड़बड़ हो गया। क्या होना चाहिए? एवरी मेंबर, है ना, every member of the club, club का जो हर एक मेंबर है शुड कंट्रीब्यूट, उसे कंट्रीब्यूट करना चाहिए इक्वली, बिल्कुल बराबर टू दी चैरिटी इवेंट के लिए। एंड दी क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। समझ में आई दोस्तों? गलती तो आप पार्ट नंबर बी में थी, या आप ऐसे कई सारे बच्चों ने पहचान ली, और जो रूल है रूल भी आप लोगों ने ध्यान रखना। रूल दोस्तों ये छोटे-छोटे से ही होते हैं, जहां से बढ़कर हम बड़े रूल्स तक पहुंचते हैं। ये सबको समझ में आया? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, है ना। किसी को कोई डाउट आएगा तो डाउट मेरे को बता देना, ठीक है। सर फ्रेशर है, बैंकिंग तैयारी नहीं करी है, आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए? क्या नाम है तुम्हारा बाबू? आ, तुम्हारा नाम है चुलबुल टीवी। तुम यार चुलबुल, चुलबुल, ये रहा, सारे चुलबुल सारे बुलबुल के लिए ये है। 45 डेज के लिए कंप्लीट स्ट्रेटेजी क्या है, बिल्कुल फ्रेशर है तो आपको यहां से देखना है, इसमें मैंने कराया हुआ है, यही मैं बताया, ये वाली वीडियो देख लेना, ठीक है। चुलबुल, चुलबुल नाम ही रख रखा चुलबुल टीवी। सबसे पहले टीवी देखना बंद करो चुलबुल, तुम्हारा बिगिनर का पहला शुरू, पहला सोल्यूशन यहीं से मिल जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन, चलो टाइम इज अप। अगला रूल ये बड़ा शानदार कमाल का है, मैं आपको बताता हूं। अभी जैसे आपने पढ़ा कि सब्जेक्ट होता है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब लगा दिया हम लोगों ने कि कमिटी सिंगुलर है कि प्लूरल है। अब यहां ध्यान रखना है रिलेटिव प्रोनाउन। देखो क्या लिखा है, he is one of those writers, जो ही है उन सभी राइटर्स में से एक है हु हैज वॉन अवार्ड्स, जिन्होंने अवार्ड्स जीते हैं। जो हु हैज करके लिखा है तो हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन। आप इस बात को याद रखिएगा, हालांकि आपको ये रूल तो पता चल ही गया, लेकिन इससे जुड़ी हुई जो चीजें हैं वो सब बच्चे ध्यान रखना। रिलेटिव प्रोनाउन कहीं पर भी लिखा होता है तो रिलेटिव प्रोनाउन होता क्या है, हु लिखा होगा, है ना, विच लिखा होगा, हु लिखा होगा, ये आपका लिविंग के, लिविंग के लिए, विच लिखा होता है नॉन लिविंग के लिए। और कुछ कंडीशन में दोस्तों दैट भी लगता है। प्रोनाउन का चैप्टर जब आप पढ़ना तो प्रोनाउन के चैप्टर में डिटेल में सब कुछ लिखा होता है। तो अगर आपने प्रोनाउन का चैप्टर पढ़ना है तो मेरे साथ दोस्तों एडिटोरियल 365 वाला जो बैच है ना, उस वाले कोर्स को देख लेना, जो Unacademy पर एडिटोरियल।
हर एक चैप्टर के बारे में डिटेल में बताया गया हुआ है। अब इसमें क्या होता है कि ये हमेशा इससे पहले यूज होने वाला जो वर्ड है उसके लिए ये यूज होता है। जो भी वर्ड ये यहाँ यूज होगा इससे पहले, तो जो भी वर्ब आएगी वो इसी वर्ड के अकॉर्डिंग वर्ब आएगी। जो वर्ब यहाँ आनी होती है वो इसी वर्ड के अकॉर्डिंग वर्ब आती है। ये वर्ड अगर सिंगुलर होता है तो सिंगुलर वर्ब आती है, ये वर्ड प्लूरल होता है तो प्लूरल वर्ब आती है। ये वाला पॉइंट होता है दोस्तों समझने वाला। अब उसी हिसाब से आए, he is one of those writers, ये उन सभी राइटर्स की बात कर रहे हैं हु हैज। तो हु से हु किसके लिए काम कर रहा है? ये राइटर्स के लिए। राइटर्स प्लूरल है तो यहां पर वर्ब भी कैसी आएगी दोस्तों? प्लूरल आएगी। हैज हमारा सिंगुलर के लिए यूज होता है, प्लूरल के लिए क्या हो गया? हैव। तो गलती तो ये समझ में आ गई, लेकिन हु विच दैट तीनों के लिए इस्तेमाल होता है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। तो क्या हो गया? हु हैव वन अवार्ड्स, जिन्होंने अवार्ड जीते हैं फॉर बोथ फिक्शन और नॉन फिक्शन वर्क्स के लिए। अब देखो इसमें एक, एक और कैच है, इस चीज को ध्यान रखना। फिक्शन और नॉन फिक्शन का मतलब क्या होता है? फिक्शन का मतलब ऐसी चीजें जो कि आपकी, आ, आपने काल्पनिक चीजें बनाई उसे फिक्शन कहते हैं। नॉन फिक्शन जो काल्पनिक नहीं है। वर्क्स लिखा हुआ है, वैसे तो वर्क का मतलब होता है कोई भी काम, बहुत ध्यान से सुनो, डब्ल्यू ओ आर के वर्क, इसका मतलब हो जाता है कोई भी काम आपने किया, और ये आपका अनकाउंटेबल होता है, कभी गिन नहीं सकते, ये हमेशा सिंगुलर रहता है ऑलवेज। लेकिन एक शब्द और होता है जो यहां लिखा है वो होता है वर्क्स। देखो एक और शब्द जो दूसरा होता है डब्ल्यू ओ आर के एस, ये प्लूरल नहीं होता, ये सिंगुलर ही होता है, लेकिन इसका मतलब तभी यूज करते हैं जब बात होती है रचनाओं की। कहते हैं ये रचनाएं हैं, किसी ने पोयम लिखी है, किसी ने किताबों में कहानियां लिखी हैं, किसी ने कुछ और लिखा हुआ है, लिखने वाला काम, इनको रचनाएं कहा जाता है। इन्हीं को दोस्तों वर्क्स कहते हैं। सिंगुलर ये भी रहता है, एस लिखा हुआ है इसका मतलब ये नहीं होता कि प्लूरल हो गया, ये नाउन जो है ये भी सिंगुलर ही रहता है। बट ध्यान रखना कभी इसमें गलती मत मान लेना कि गलत हो गया। थ्रू आउट हिज करियर, अपने पूरे करियर के दौरान ही जो ये यूज हो रहा था इसके अकॉर्डिंग ये यहां पर यूज हो गया। समझ में आ गया ना? सीख गए सभी लोग? मेरे को बता देना सर अदर स्टेट से फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं? हाँ बाबू, अदर स्टेट से आप बिल्कुल फॉर्म भर सकते हो, लेकिन अदर स्टेट से आप सब लोग ध्यान रखना, अगर आप फॉर्म भरोगे तो आप वहां पर अनरिजर्व्ड कैटेगरी में काउंट होते हो, कंसीडर होते हो। जैसे अगर आप अपनी स्टेट में ओबीसी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में होते हो, तो दूसरी स्टेट में जैसे आप फॉर्म भरोगे तो आप ऑलरेडी आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी कंसीडर हो जाओगे, अनरिजर्व्ड कैटेगरी, इस चीज का ध्यान रखना। हालांकि वैसे मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा, आप अदर स्टेट से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इसके फायदे और नुकसान क्या है और किसको अप्लाई करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमेशा नुकसान होता है, फायदे भी बहुत होते हैं। बहुत से अपने कैंडिडेट से हर बार सिलेक्शन ले लेते हैं अदर स्टेट से जाकर भी। एक के साथ तो मैंने वीडियो भी किया था, उसने SBI Clerk में सिलेक्शन लिया था और वो है राजस्थान का यहीं का, और उसने अहमदाबाद से लिया था सिलेक्शन, और उसे आती भी नहीं थी गुजराती भाषा, और उसने पूरी अपनी कहानी बताई मेरे साथ, जो कैमोमाइल टी विद टॉपर्स करके एक Unacademy चैनल है, उस पर मैंने किया था वीडियो। उसने बताया मैं रास्ते पर गया, रास्ते पर मैं देखता रहा कि पता नहीं इतनी बुद्धि, स्मार्ट बुद्धि वाला व्यक्ति होगा। कह रहा रास्ते पर सर मैं देखता गया कि हर एक को एक कि गुजराती में लिखते कैसे, अच्छा ये ऐसे लिखते हैं, अच्छा हिंदी में ऐसे लिखते होंगे, अच्छा ये ऐसे लिखते हैं, english में ऐसे लिखते हैं। वो उतने उतने से दिमाग में करे, उतने से एग्जाम, उतने से अपने एलपीटी टेस्ट निकाले है।
और SBI clerk ज्वाइन करने के बाद उसने छोड़ भी दी। और अब पता है कहाँ है? अब वो है बेंगलोर में, तो कर्नाटका में और ग्रामीण बैंक में। <laughs> तो कन्नड़ भाषा है, तो कन्नड़ कन्नड़ी भाषा है ना, अब देखना उसमें पढ़ा हो तो उसने वो भी सीख रखी है। तो लोगों का दिमाग है, सीख पाते हैं तो सीख पाते हैं, ठीक है। मुझसे पूछोगे तो शायद मैं ना सीख पाऊं उतनी जल्दी, तो हाँ, लेकिन मैं आपको इसकी एक अलग सी वीडियो बना दूंगा, आप टेंशन नहीं लेना इसकी, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन करेंगे, इसको देखो, ठीक है, डू इट, बट आप चिंता मत करो, आपके लिए वाली वीडियो कर दूंगा मैं, don't worry. Very well done, answer आना शुरू हो गया। देखिए क्या लिखा हुआ है, द मैनेजर रिकमेंडेड, मैनेजर ने रिकमेंडेशन दी है that the employee takes a few days off, कि एम्प्लॉय जो है कुछ दिन का ऑफ ले ले to recover from his illness, अपनी बीमारी से रिकवर करने के लिए। सेंटेंस तो बिल्कुल ठीक दिखता है, लेकिन मैनेजर ने रिकमेंड किया, ये पास लिखा हुआ है, रिकमेंड किया कि जो एम्प्लॉय हो सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब लगी है। आप ऐसे बहुत सारे लोगों ने टेक्स की जगह टुक कर दिया होगा, कह दिया टुक कर दिया, बात खत्म हो गई, है ना। ऐसा नहीं होगा, टुक भी लिखा होता ना तो भी गलत हो जाता। आपको बहुत ध्यान से सुनिए कि यहां पर सब लोग बड़े ध्यान से सुन लो कि टेक्स्ट लिखा है तो गलत है। अगर आप सोचो कि टेक्स्ट नहीं सर टुक लिख देते, ये टुक लिख देते ना बाबू तो भी गलत होता, इसकी जगह आएगा क्या, याद रखना है, ये वर्ड याद रखो, रिकमेंड, है ना। किसी ने कोई चीज रिकमेंड करी, किसी ने कोई चीज ऑर्डर दी, रिकमेंड किया, ऑर्डर दिया, रिकमेंड किया, ऑर्डर दिया, कमांड दी, ये वर्ब लिखी होंगी अगर, हमेशा याद रखना, ये वर्ब अगर लिखी होंगी तो इनके बाद जो भी सब्जेक्ट आगे सेंटेंस बनेगा तो सब्जेक्ट होगा और उसके बाद हमेशा first form of the verb होगी, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल। बहुत ध्यान से सुनिए क्या मैं बोल रहा हूं, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल, हमेशा सिर्फ first form of the verb लिखी होनी चाहिए। और इसका मतलब क्या जाता है, मतलब समझो, इसका मतलब बदल जाता है। यहां इसका मतलब जाता है ऐसा करना चाहिए, ये सेंस आता है, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, शुड का सेंस आता है, शुड का सेंस आता है, लेकिन शुड यूज नहीं करते हैं, शुड का इस्तेमाल नहीं करते, ये सिर्फ इसका सेंस आता है। इस्तेमाल क्या करते हैं? सिर्फ first form of the verb. तो जैसे आपने यहां देखा क्या हुआ, मैनेजर रिकमेंडेड, मैनेजर ने रिकमेंड किया दैट कि जो एम्प्लॉइज हैं उनको कुछ दिन की छुट्टी ले लेनी चाहिए, या एम्प्लॉय को कुछ दिन की छुट्टी ले लेनी चाहिए। ये ऐसा उसने रिकमेंड किया कि एम्प्लॉय को छुट्टी ले लेनी चाहिए, तो ले लेनी चाहिए आएगा, लेकिन यहां पर यूज क्या करेंगे, सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या लिखेंगे, टेक। अगर इसकी जगह शुड टेक भी लिखा होता ना तो वो भी गलत हो जाता। समझ रहे हो मेरी बात? शुड टेक भी लिखते तो भी गलत हो जाता। हमेशा यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होगी, इस बात को दोस्तों याद रखना सभी लोग। बताइए क्या ये समझ में आया सभी लोगों को? मैं यहां लिख देता हूं, इसकी जगह अगर ऐसा भी लिखा होता ना शुड टेक तो भी रॉन्ग हो जाता, शुड टेक भी लिख देते तो दोस्तों ये भी आपका रॉन्ग हो जाता, ठीक है, है ना। हमेशा याद रखना है क्या रहेगा, सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी, ये इसका रूल है, only first form of the verb, ठीक है। ये इन तीन वर्ड के साथ में नई चीज सीखने को मिली है ना, नई चीज सीखने को मिली, बढ़िया सीख गए, मुझे बोलना जी सर सीख गए, बढ़िया। आओ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, नया नया पॉइंट यहां से सीखते जाएंगे। चलो इसको देखो, डन हो गया। देखो यहां पर डाउट भी आ रहा है कि सर टेक्स भी तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। देखो सुनो मेरी बात को, टेक्स भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही है, लेकिन ये सेंस जाता है ऐसा होना चाहिए, तो शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, लेकिन शुड भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म। यही तो मैंने यहां लिखा, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म लगेगी, एस और ईएस नहीं लगेगा। यहां लिख भी देते हैं, याद रखना, एस और ईएस नहीं होगा, ठीक है, एस और ईएस नहीं होगा, ठीक है, इस बात को याद रखना, भूलना नहीं, ठीक है।
अगर शैल टेक हो तो बाबू चाहे शैल हो चाहे विल हो चाहे कुछ भी हो, सब गलत माना जाएगा। फिर से सुनिए, कुछ भी अलग और कोई वर्ब लिखी होगी हेल्पिंग वर्ब, सब गलत होगा, सिर्फ first form of the verb होनी चाहिए। सब्जेक्ट होगा और सीधा first form of the verb, और कुछ नहीं लिखा होना चाहिए। Will, shall, would, should, can, could, do, does, has, have, had, कुछ भी नहीं होना चाहिए, वो सब गलत माना जाएगा। सिर्फ first form of the verb, जो भी मेन वर्ब है सिर्फ first form of the verb. बताइए क्लियर हो गया? एक बार कमेंट में लिख दो सब लोग, कंफ्यूजन तो नहीं ना कोई? क्लियर हो गया ना? इसको समझाता हूं मैं, बिल्कुल लिख दो कमेंट में। डेस्पाइट द हैवी रेन्स, भारी बारिश होने के बावजूद भी, ये रूल याद रखना, पहला रूल डेस्पाइट लिखा है ना, इसको लेकर बहुत पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है। डेस्पाइट का मतलब होता है किसी चीज के बावजूद, किसी चीज के बावजूद, ये इसका सेंस आता है के बावजूद। रूल ये लिख देते हैं कि डेस्पाइट के साथ कोई ना कोई प्रीपोजिशन लगा देंगे, बट डेस्पाइट के साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं आती, यूजुअली इसके साथ ऑफ लगा देते हैं, लेकिन वो गलत हो जाएगा। सिर्फ डेस्पाइट होना चाहिए। तो क्या बना, डेस्पाइट के बाद डायरेक्टली वर्ड बन जाएगा। डेस्पाइट द हैवी रेन्स, भारी बारिश की वजह से, R A I N rain ये लिखा होता तो भी करेक्ट है, R A I N S rains लिखा होता तो भी करेक्ट है। अंतर बस इतना होता है, जब कभी भी हम कई दिनों की भारी बा-, बारिश की बात करें, कई जगहों की बारिश की बात कर देते हैं, तो वहां रेन्स लिख देते हैं, है ना। और हमेशा याद रखना, जब तक कहीं कोई रिजिड कंडीशन ना हो कि नहीं यार ये तो सिंगुलर ही होना चाहिए या ये प्लूरल ही होना चाहिए, तो जो जैसा दिया है वर्ड वो करेक्ट माना जाएगा। रेन दिया होता रेन करेक्ट माना जाता, रेन्स दिया है तो रेन्स करेक्ट माना जाएगा। एग्जाम में इस पर आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होना, गलत गलती होने के चांसेस यही होते हैं। Despite the heavy rains, heavy rains के बावजूद भी the football match went ahead, football match जो था वो चलता रहा एज प्लान्ड, जैसा कि प्लान किया गया था, एज प्लान्ड चलता रहा, विदाउट एनी अनफोर्सीन, अनफोर्सीन जिस चीज को पहले से नहीं सोचा गया हो, अनफोर्सीन, अनफोर्सीन डिलेइंग, डिलेइंग गड़बड़ हो गया। एनी अनफोर्सीन, अनफोर्सीन एडजेक्टिव है, हमें चाहिए नाउन, डिलेइंग ना होकर क्या होना चाहिए, अनफोर्सीन डिले, किसी प्रकार के डिले होने से अनफोर्सीन डिले, ऐसे करके। अब यह डिले भी हो सकता है या डिलेज भी हो सकता है, डिले भी हो सकता है, डिलेज भी हो सकता है। देखो ये रूल आपको बताता हूं, इसको याद रखना है, दोनों हो सकते हैं, डिले भी हो सकता है दोस्तों और डिलेज भी हो सकता है, बट होना चाहिए नाउन, ये दोनों नाउन ही तो है, ठीक है। अब रूल बताता हूं ऐसा क्यों हो सकता है। ये याद रखना है दोस्तों हमेशा कि कहीं अगर एनी लिखा होता है, ए एन वाई एनी लिखा होता है ना, तो एनी के बाद जो भी नाउन आता है, ये नाउन आपका सिंगुलर दिया होता है तो भी करेक्ट होता है, और एनी के बाद नाउन प्लूरल होता है ना बाबू, तो ये भी करेक्ट होता है। देखो कमाल की चीज है, यही चीज है जो हमें कई बार कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि ज्यादातर चीजों के साथ नहीं होता, लेकिन एनी के साथ ऐसा होता है। नाउन सिंगुलर हो तो भी करेक्ट होता है, प्लूरल है तो भी करेक्ट होता है। अब देखो एनी यहां पर लिखा हुआ था ना, ये रहा, देखो एनी, एनी, एनी के बाद एडजेक्टिव, अनफोर्सिन और यहां पर नाउन, तो डिले लिखा हो तो भी करेक्ट है, डिलेज लिखा है तो भी करेक्ट है, ठीक है। तो एग्जाम में ऐसी चीजें ध्यान रखोगे, भूलोगे नहीं, गड़बड़ होगी नहीं, बिल्कुल सही जाएगा, ठीक है। स्पोर्ट और नेम के आगे दा कैसे आया है, देखो आपको एक बात ये भी बताता हूं, जैसे कहीं आर्टिकल दा लिखा है, जैसे हमने लिखा कि सिर्फ लिखा होता फुटबॉल तो आर्टिकल दा नहीं लगता। जैसे हमने लिखा क्रिकेट, मुझे क्रिकेट पसंद है, यहां लिख के बताता हूं इधर, अच्छा डाउट है, आपने कहा मुझे क्रिकेट पसंद है, I like, तो आप लिखेंगे क्रिकेट। अब यहां पर आर्टिकल दा नहीं लगता, कभी भी किसी भी गेम के नाम से पहले आर्टिकल दा नहीं लगता। लेकिन जैसे ही इसमें लिखा मुझे क्रिकेट मैच पसंद है, तो वो आर्टिकल दा किसकी वजह से आया, मैच की वजह से। I like the cricket match, I like the cricket match, मुझे क्रिकेट मैच पसंद है। पॉइंट समझ में आया? आर्टिकल दा कब लगता है, जब आगे कोई और दूसरे वर्ड दिए हों, ऐसे करके, ऐसे ही यहां पर यह बना है। सिर्फ फुटबॉल लिखा होता तो दोस्तों कोई आर्टिकल नहीं लगता, लेकिन लिखा है दी फुटबॉल मैच तो आपको आर्टिकल दा लगाना पड़ेगा, याद रहेगा ना। और कुछ आर्टिकल की इस कंडीशन ये याद रखना, जहां रिजिड नहीं है वहां हर जगह लग सकता है या नहीं भी लग सकता, दोनों करेक्ट होता है। जैसे पेन लिखा है, दा पेन लगाओगे तो भी सही माना जाएगा, ए पेन लगा दोगे तो भी सही माना जाएगा, ठीक है, समझ गए ना, इतना याद रखेंगे। और एनी, एनी अदर डाउट? ठीक है, कोई और डाउट तो है नहीं, वेरी गुड। चलो आ जाओ, अगला क्वेश्चन है, यहां पर आ गए, ठीक है, चले इसको देखेंगे। अनफोर्सिन का मतलब जो चीज आज से पहले कभी ना हुई हो, जिसको फोर्स ही नहीं कर सकते हो कि क्या होगा फ्यूचर में, सोचा ना गया हो, वो अनफोर्सिन है। टाइम इज अप, आंसर आना शुरू हो गया। बिल्कुल इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ मैं इसकी अपलोड कर देता हूं और सारी पीडीएफ आपको मिल जाती है। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। आप क्या करना, टेलीग्राम पर सर्च करना, मेरा नाम लिखना Vishal Parihar टेलीग्राम, बिना स्पेस के लिखना, चैनल मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लेना, वहीं सारी पीडीएफ आपको मिलती जाती है, ठीक है। आ जाओ, अब इसमें देखो एक नई चीज दिखाता हूं रूल में। द कंपनीज न्यू पॉलिसी, कंपनी की जो नई पॉलिसी है, सब्जेक्ट क्या हुआ यहां पर, पॉलिसी, कंपनी की नई जो पॉलिसी है, subject singular verb singular, is not only beneficial, ये सिर्फ बेनिफिशियल ही नहीं है टू इट्स एम्प्लॉइज, अपने एम्प्लॉइज के लिए, but also to its customers, लेकिन अपने कस्टमर्स के लिए भी बेनिफिशियल है, हु सीक क्वालिटी सर्विसेज, जो क्वालिटी सर्विसेज लेना चाहते हैं। असल में क्या है, जो क्वेश्चन है मैंने इसको बनाया था, लेकिन बनाने के बाद मैंने ऑप्शन गलत दे दिए आपको। एग्जाम में क्या होगा कि आपको ना एक और एक से ज्यादा पार्ट में भी गलती पूछी जा सकती है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है जिसमें एक से ज्यादा पार्ट में गलती है, अब दोनों चीजों को समझेंगे।
पहली चीज, नॉट ओनली कहीं लिखा होता है तो आप ये सारे बच्चे जानते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, ये वाला रूल जो बताने वाला हूं, नॉट ओनली कहीं भी लिखा होता है तो ध्यान रखना है कि नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो लिखा होना जरूरी होता है, है ना। नॉट ओनली बट ऑल्सो ये पेयर में बनता है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कहीं लिखा है neither, N E I T H E R, neither के साथ नॉर होना चाहिए, और कहीं लिखा हुआ either, E I T H E R, either, तो ईदर के साथ लिखा होना चाहिए और। बस इसका काम यहां कंप्लीट नहीं होता, अब इसके आगे शुरू होता है, क्योंकि आसान चीजें हर कोई पहचान लेगा। प्रॉब्लम कहां आती है ये भी देखना है कि नॉट ओनली बट ऑल्सो का मतलब होता है यही नहीं बल्कि वो भी, तो ये उन दो चीजों के साथ लगना चाहिए जिन दो अलग-अलग चीजों की बात कर रहे हैं। अब आपने देखना है यहां पर किन दो अलग-अलग चीजों की बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपने कहा मुझको ये पेन नहीं बल्कि ये पेन भी पसंद है, I like not only this pen but also that pen. तो जो दो अलग-अलग चीजें उन्हीं के साथ ही तो नॉट ओनली बट ऑल्सो लगेगा। अब आपने यहां देखा, आपने देखा दो अलग-अलग चीजें क्या है। कंपनी की जो नई पॉलिसी है वो बेनिफिशियल है अपने एम्प्लॉय के लिए, टू इट्स एम्प्लॉइज, और किसके लिए, और अपने कस्टमर्स के लिए, टू इट्स कस्टमर्स। दो अलग-अलग चीजें क्या है, पहले एम्प्लॉइज और दूसरे कस्टमर्स। तो नॉट ओनली बट ऑल्सो इन्हीं के साथ ही तो लगे होने चाहिए, है ना, दो अलग-अलग चीजें यही तो है। तो आपने देखा टू इट्स कस्टमर्स लिखा है, तो टू इट्स कस्टमर्स से पहले तो बट ऑल्सो लिखा हुआ है, ये तो बन गया। टू इट्स कस्टमर से पहले बट ऑल्सो लिखा है, ये तो बन गया। लेकिन टू इट्स एम्प्लॉइज, क्या टू इट्स एम्प्लॉइज से पहले नॉट ओनली लिखा हुआ है? नहीं, नॉट ओनली तो बेनिफिशियल से पहले लिखा है, तो गड़बड़ हो गया। इसका मतलब ये नॉट ओनली कहां होना चाहिए, ये नॉट ओनली यहां होना चाहिए, इधर, नॉट ओनली इधर होना चाहिए। कंपनीज न्यू पॉलिसी, कंपनी की जो नई पॉलिसी है इज बेनिफिशियल, ये बेनिफिशियल है not only to its employees but also to its customers. पहली गलती ये, क्या ये समझ में आया? यानी कि इनकी पोजीशनिंग में एरर पूछ ली जाती है, हमें इसका पोजीशन ध्यान रखना होगा किन दो चीजों के लिए बात हो रही है, जिन दो चीजों के लिए बात हो रही है नॉट ओनली बट ऑल्सो वही होना चाहिए, पोजीशंस का ध्यान रखना है। क्या ये क्लैरिटी है सबके साथ में? तो पहली ये वाली गलती आप सबको समझ में आ गई। अब आते हैं दोस्तों दूसरी गलती। दूसरी गलती वही है जो कि अभी मैंने पढ़ाई आपको रिलेटिव प्रोनाउन वाली, आप समझते हैं, लेकिन रिलेटिव प्रोनाउन में भी मैं एक एडिशनल चीज आपको बताने वाला हूं। देखो हु लिखा हुआ है ना, हु, हु किसके लिए काम करेगा, जो उससे पहले यूज हो रहा है वर्ड, यूज क्या हो रहा है, कस्टमर्स। कस्टमर्स प्लूरल है तो प्लूरल के लिए वर्ब क्या यूज होती है, एस और एस नहीं लगता है, हो जाएगा सीक। काफी सारे बच्चों को ये डाउट होगा कि सर ये सीक कैसे हो गया, प्लूरल है तो वर्ब में कब एस लग गया, प्लूरल में तो एस लगाते हैं, आपने तो हटा दिया है, है ना। ये डाउट कई सारे बच्चों को होगा, तो एक बार यस लिख दो कमेंट में जितने बच्चों को डाउट है, आपका डाउट देखो यहां क्लियर करता हूं। ये जो मैं आपको प्लूरल की बात कर रहा हूं, मैं जो लिख रहा हूं हिंदी में लिख लेना सब लोग। जब, ठीक है, जब किसी नाउन का प्लूरल करते हैं तब एस और ईएस ऐड करते हैं, ठीक है।
ठीक है, तब हम एस और ईएस ऐड करते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमने कहा P E N pen, pen का प्लूरल क्या हो गया? पेन्स, ठीक है, यही तो हम लोगों ने देखा, पेन का प्लूरल क्या हो गया? पेन्स, ठीक है। एस और ईएस तभी तो ऐड करते हैं। हमने कहा C L A S S class, plural C L A S S E S, इसमें ई एस ऐड, तो कुछ में एस हो गया, कुछ में ई एस हो गया। एफ होता है नाइफ का नाइफ हो जाता है, ऐसे करके, ठीक है। लेकिन जब कभी भी वर्ब की बात हो, ये तो अभी नाउन की बात हो, है ना, बट ठीक है, टेंस की बात करें, present indefinite, present indefinite tense में, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, ठीक है, सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए, सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए वर्ब में एस और ईएस ऐड करते हैं, ठीक है। अब इसका एग्जांपल मैं देता हूं, ये वो एग्जांपल दे रहा हूं मैं अब आपको जो आपने बचपन में खूब सुने होंगे, लेकिन अब आपको क्लैरिटी में भी आ जाएंगे। देखो एग्जांपल के तौर पर, याद है बचपन में ऐसे आप देखते थे, ही स्कूल जाता है तो गो में ईएस लगा देते थे, he goes to school, he school जाता है, he goes to school. He singular subject है तभी तो एस और ईएस लगाते थे इसमें। अगर ये सिंगुलर नहीं होता, प्लूरल होता है, ही की जगह लिखा होता है तो दे, तो दे में गोज ना लगाकर गो लगाते थे, दे गो टू स्कूल। बताइए, तब हम ऐसे ही तो लिखते थे दे गो टू स्कूल, है ना, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस है। वह ऐसा काम करता है, वो ऐसा जाते हैं, वो पढ़ाते हैं, ये पढ़ते हैं, समझ रहे हो। तो ऐसी कंडीशन जब आती है प्रेजेंट डेफिनेट में, सब्जेक्ट सिंगुलर होगा, सब्जेक्ट तो यही है, ही लिखा है या किसी का नाम लिखा है, तो वो वर्ब में एस और एस लग गया सिंगुलर के लिए, वो वर्ब है, यहां तो नाउन होता है। वही सिचुएशन दोस्तों यहां आई कि आपने देखा कि यहां पर हु यूज हो रहा है, कस्टमर्स, सब्जेक्ट जो है कस्टमर्स, प्रेजेंट इंडेफिनिट में बना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो प्लूरल में एस और एस हट जाता है। जैसे यहां प्लूरल में एस और एस हट गया, यहां प्लूरल में एस और एस हट गया, दे प्लूरल है तो एस और एस हट गया, सिर्फ गो रहा। ऐसे ही दोस्तों यहां पर ये प्लूरल है कस्टमर्स, तो सीक्स में से एस हट जाएगा, क्या होना चाहिए, सीख, ये आपका करेक्ट आंसर बनेगा। समझ में आई दोस्तों बात, है ना। तो गलती इसमें दो थी, दोनों पहचान ली, सबने पहचान ली कि नहीं मेरे को बताओ। जी सर, सब लोग मेरे को बोल दो एक बार कि जी सर हमने पहचान लिए, और एक बार लाइक बटन में प्रेस करके भी बताना सीख गए तो ठीक है। ये पॉइंट हमने समझ लिया। पांच क्वेश्चन मैंने आपके ये वाले दिए ग्रामर के, तो हमारे ग्रामर के पांच क्वेश्चन हो गए। अब दोस्तों मैं आपको करा रहा हूं, अ, फिल इन दी ब्लैंक्स के क्वेश्चन, और ये फिल इन दी, और आज एक क्लोज टेस्ट भी लेकर आया हूं मैं। क्लोज टेस्ट आपके दिल पे चोट लग सकती है, एक काम करते हैं क्लोज टेस्ट पढ़ लेते हैं। हाँ, दिल पे पत्थर रख के मैंने क्लोज टेस्ट बनाया। एक काम करता हूं पहले क्लोज टेस्ट ही कराता हूं, करोगे क्लोज टेस्ट?
आंखों से आंसू मत निकालना, बस एक बार देख के समझो जरा क्लोज टेस्ट कौन सा वाला है, ये देखना जरा, आज ही बनाया मैंने, लेकिन स्माइल दोगे तभी कराऊंगा, रोएगा नहीं कोई देख के। ओहो हो हो हो, दर्द, सीने में दर्द हो गया, क्या करें, हार गए। ओहो, इकतालीसवें दिन हार गए, चालीस दिन लगातार जो जीतता रहा, जो बादशाह बना रहा, वो हार क्यों गया? ओहो, वही दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, दिल पे पत्थर रख के मैंने इसे बनाया है और हम इस पे पत्थर रख के सीखेंगे भी, ठीक है। तो आओ ये पढ़ते हैं, आज ये वाला करेंगे क्लोज टेस्ट, मजा आ जाएगा, ठीक। पांच क्वेश्चन मैंने बनाए हैं प्यारे से, इन पांच क्वेश्चन को समझते हैं और वो बढ़िया मजा आएगा। तो एक काम करता हूं, पहले मैं आपको समझाता हूं कैसे करते हैं, मैं इसका मतलब भी बता देता हूं आपको, फिर आंसर करना है, ठीक है। जैसे ही क्या लिखा है, फॉर फोर्टी नाइट्स, चालीस नाइट्स तक, नाइट्स का मतलब क्या हो गया, चालीस दिनों की day night day night matches की बात करें, फोर्टी नाइट्स तक जितने भी चल, जब से वर्ल्ड कप शुरू हुआ, सिंस देयर फर्स्ट विन, जब से पहली विन हुई थी अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इन चेन्नई में, India strode like the invincibles, India ऐसे उभर के आया जैसे इंडिया इनविंसिबल है, यानी कि इंडिया अजेय है, इंडिया को हराया नहीं जा सकता। ओके, बट वुड स्टम्बल, लेकिन इंडिया जो है वो स्टम्बल हो गया, लड़खड़ा गया ऑन दी फोर्टी फर्स्ट नाइट पर टू अ टेम डिफीट, और एक डिफीट इंडिया को मिल गई जो नहीं मिलनी चाहिए थी। पहले हार जाती कोई दिक्कत नहीं थी, जो नहीं मिलनी चाहिए डिफीट वो डिफीट मिल गई। ये जो डिफीट है could be put down to Australianism, ये डिफीट है ये किस वजह से हो रखी है, ऑस्ट्रेलियनिज्म की वजह से। अब इन्होंने नया टर्म बना दिया ऑस्ट्रेलियनिज्म। ये क्या है Australianism? That always prevails on big moments, जो कि हमेशा बिग मोमेंट्स में दिखता है। हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, ये लाइन हो गई यार दो हज़ार तीन के बाद दो हज़ार तेईस, बीस सालों में। ये कह रहे हैं प्रिवेल्स ऑन बिग मोमेंट्स, ये बिग मोमेंट्स में दिखता है, और जस्ट डैश भी कह सकते हैं इसे, या फिर ये हमारे लिए कुछ डैश भी है। क्या है हमारे लिए, जरा ऑप्शन देखो। यह हमारे लिए क्या फॉर्च्यून था जो कल हुआ, हमारे लिए का मतलब हो रहा है इंडिया के लिए, तो कह रहे हैं या तो ये बिग मोमेंट्स है ऑस्ट्रेलिया के लिए बिग मोमेंट्स, और हमारे लिए डैश, हमारे लिए कैसा बताओ, है ना, जस्ट डैश है। हमारे लिए क्या फॉर्च्यून है, फॉर्च्यून होता है भाग्यवश, मिस फॉर्च्यून हमारे लिए दुर्भाग्य है, बैड लक या डेस्टिनी है या कोइंसिडेंस है। आप अपने हिसाब से बताना, फिर मैं आपको बताऊंगा। ऑप्शन नंबर सी बहुत सारे लोगों ने लिख दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा ये जानकर। कैसे किया आपने option number C, very good. ये इंडिया के लिए बैड लक है। जो लोग क्रिकेट देखते रहते हैं, जो कमेंट्री सुनते रहते हैं, उनके लिए बड़ा आसान होगा कि बैड लक है।
कभी भी ये मिसफॉर्चून टर्म यूज नहीं होता। फॉर्च्यून और मिसफॉर्चून का मतलब है कोई चीज जो भाग्यवश है वो फॉर्च्यून है, दुर्भाग्यवश, ये दुर्भाग्य नहीं है, इंडिया का ये कोई दुर्भाग्य नहीं है, ना किसी का ये भाग्य है, क्योंकि ये ना भाग्य से जुड़ता है ना दुर्भाग्य से जुड़ता है। बैड लक का मतलब, कोई बैड लक का मतलब भी ये नहीं होता कि इसका लक अच्छा उसका लक अच्छा नहीं है, ये नहीं होता बैड लक का मतलब। बैड लक का मतलब होता है सिंपैथी मिलना, सिंपैथाइज होना। तो इंडिया के लिए सिंपैथाइज्ड है कोई चीज तो उसको लगाते हैं इंडिया के लिए बैड लक है, ये बैड लक है। बैड लक मतलब सिंपैथाइज। डेस्टिनी का मतलब आपकी किस्मत, उसको डेस्टिनी कहते हैं। कोइंसिडेंस का मतलब जब दो घटनाएं एक साथ होती हैं। तो ये क्या हो गया हमें मालूम पड़ गया, बिग, ये बिग मोमेंट्स हो गया, या फिर जस्ट ये बैड लक है और कुछ नहीं, जस्ट ये बैड लक है। बैड लक का मतलब क्या हो गया, ये हमारे लिए क्या है, एक सिंपैथाइज चीज है। चलो ठीक है, हमने समझा। आगे देखो, there will be a billion postmortems of the loss. कई सारे पोस्टमार्टम्स होंगे इस लॉस के, यानी कि, कि अभी हार गए तो घर में बैठे बैठे जिसने कभी भी क्रिकेट नहीं देखा होगा वो भी कह देगा इसने ऐसे नहीं खेला, ऐसे खेलते तो जीत जाते, ओहो पिच गीली थी, गीली पिच में ऐसे नहीं ऐसे खेलते। सब लोग अपने अपने हिसाब से इसका पोस्टमार्टम करेंगे, जांच पड़ताल करेंगे, व्यक्ति का पोस्टमार्टम करते हैं ना चेक करने में कि इसकी मौत कैसे हुई, तो कह रहे हैं सब ये करेंगे। अच्छा ठीक है, पोस्टमार्टम बिलियंस पोस्टमार्टम होंगे, मतलब एक तो नहीं बिलियन में पोस्टमार्टम होंगे लॉस के लिए around India in the coming days, आगे आने वाले दिनों में। But there are enough dash reasons to ponder, लेकिन फिर भी पर्याप्त डैश रीजंस है जिस पर हम पॉन्डर कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं। कैसे रीजंस हैं आपको बताना है, क्रिकेटिंग रीजंस है, ऑब्वियस रीजंस है, मिस्टीरियस, सुपरफिशियल या कॉम्प्लेक्स। बताओ आंसर। ए आना शुरू हो गया, कुछ भी लगा रहे हो, डाउट है तो सर कुछ भी लगा दे रहे हैं। असल में ये क्रिकेटिंग रीजंस होते हैं, मैं आपको बताता हूं। क्रिकेटिंग रीजंस का मतलब क्रिकेट से जुड़े हुए रीजंस हैं, आपको कहीं और डाउट में जाने की जरूरत ही नहीं है। आपने कहा कि बट कई बिलियन, बिलियन पोस्टमार्टम होंगे, लोग अपने अपने दुनिया भर के पोस्टमार्टम बताएंगे। कोई कल पूजा भी कर रहा था, आरती भी कर रहा था, हवन भी चल रहे थे, अपने अपने देवी देवताओं को लोग याद भी कर रहे थे, सारी जिससे जो चीजें हो सकती है वो कर रहे थे, एडवाइस भी दे रहे थे लोग दुनिया भर की, सब कर रहे थे, ठीक है। लेकिन ये कह रहे हैं जो हमें विचार करना चाहिए कि गलती कहां रही, वो रीजंस तो सिर्फ क्रिकेट से जुड़े हुए हो सकते हैं ना, है ना, कि डिसीजन जो लिए गए तो ये क्रिकेटिंग रीजंस हो गए। ऑब्वियस नहीं लगाएंगे, ऑब्वियस का मतलब होता है क्लियर, साफ तौर पर कोई चीज है। मिस्टीरियस मतलब जिसके बारे में मिस्ट्री है, ज्यादा पता नहीं है। सुपरफिशियल का मतलब भी यही होता है कि जो रियल नहीं है बट रियल से ऊपर है कोई, वो सुपरफिशियल हो जाती है एक्स्ट्रा चीजें में। कॉम्प्लेक्स हो गया जटिल, तो हम ये नहीं कह रहे कि जटिल कारण है क्या, अगर क्रिकेट से जुड़े हुए ही रीजंस हैं, भले ही कितने लोग पोस्टमार्टम करते रहे उसके, क्रिकेट से जुड़े हुए ही रीजंस थे। अच्छा, ठीक है, at the core of every world cup final charter, हर एक वर्ल्ड कप फाइनल चार्टर में जब हम देखते हैं कौन जीता कौन हारा, विल बी एन एक्नॉलेजमेंट, उसमें एक एक्नॉलेजमेंट होता है, मानना पड़ता है कि हाँ ये गलती थी, ये अच्छा था, ये खराब था। That India on the final day of the tournament bump into a team, एक ऐसी टीम से भिड़ी है that had a plan in place, जिसके पास ऑलरेडी प्लान था, यानी कि, अ, ऑस्ट्रेलिया के पास ऑलरेडी प्लान था, एक ऐसी टीम से भिड़ी थी। अच्छा, ये इसने इंप्ली-, और उसने इंप्लीमेंट किया, इंप्लीमेंटेड इट, यानी ऑस्ट्रेलिया ने अपने प्लान को इंप्लीमेंट किया है टू अ डैश। देखना बढ़िया चीज सिखाऊँगा, ऑस्ट्रेलिया ने प्लान किया है टू अ डैश। आंसर आना शुरू हो गया। आप देखो इसका आंसर ना एक ईडियम है, अभी ईडियम बताऊँगा, गुस्सा मत हो जाना। एक ईडियम होती है दोस्तों, ईडियम ये होती है टू अ टी, ये ईडियम है, ये ईडियम है दोस्तों, टू अ टी। <laughs> लिखिए टू अ टी। ये टी समझ रहे हो कि टी का क्या मतलब है? टू अ टी ईडियम है। टू अ टी का मतलब किसी चीज को परफेक्टली इंप्लीमेंट करना, किसी चीज को परफेक्टली इंप्लीमेंट करना है ना, इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करना, परफेक्टली मतलब इफेक्टिवली। अब आपने क्या कहा, क्या कहा, क्या देखा कि ऑस्ट्रेलिया के पास ऑलरेडी प्लान था जिसने इंप्लीमेंट किया इसे टू अ टी, मतलब परफेक्टली इंप्लीमेंट किया। अभी इंप्लीमेंट किया, हमें एडवर्ब चाहिए, और ये ईडियम जो है एडवर्ब की तरह इस्तेमाल होती है कि कोई काम परफेक्टली किया एडवर्ब की तरह। अब परफेक्शन नहीं लग पाएगा क्योंकि दोस्तों ये तो नाउन हो गया, टू अ, अब ये फ्रेज ही नहीं होती ना, कोई ईडियम ही नहीं होती, कुछ और लगाओगे नहीं, टू अ टी हो गया। समझ में आया कि उस कोई किसी चीज को इंप्लीमेंट करना इफेक्टिव तरीके से, उसे कहते हैं टू अ टी। हमने पढ़ा कि इंप्लीमेंट किया उसने to a T and hit the ground sprinting, और उसने अपने हिसाब से ग्राउंड में स्प्रिंट किया, चौके छक्के लगाए। लाइक अ चैंपियन साइड, एक चैंपियन साइड के तौर पे Australia had done their dash, Australia ने अपना डैश किया है and it showed very early, और ये बहुत ही शुरू में दिख गया था इन द गेम, गेम में starting with their skipper Pat Cummins winning, जब शुरुआत में जो उनके स्किपर है पैट क्यूमिन्स ने जब जीता टॉस और डिसाइड किया कि हम फील्डिंग लेंगे, तो ये चीज तभी दिख गई थी। क्या चीज तभी दिख गई थी कि उनके जो प्लान है अच्छे से उन्होंने उसको इंप्लीमेंट किया। तो फोर है, फोर को देखो क्या लगेगा यहां पे बताओ। Australia had done their dash, their best, their homework, their preparation, their duty, their analysis.
ऑप्शन नंबर ए कई सारे लोगों ने लगाया लेकिन गलत है बाबू। देखो क्या है, हम देखने में तो लग, लग जाएगा they had done their best. अगर जनरल बात होती तो आप कह सकते थे they had done their best, लेकिन कह रहे उन्होंने अपना डैश किया और ये पहले ही दिख गया, तो पहले ही कैसे दिख जाएगा कि किसी ने बेस्ट किया? क्या पहले ही डिसाइड हो गया था कि उन्होंने बेस्ट किया टॉस जीतते ही? कह रहे टॉस जीतते ही जैसे उन्होंने डिसीजन लिया कि हम बैटिंग लेंगे, तो क्या अगर तभी बेस्ट हो जाता तो फिर इंडिया तो खेलती नहीं, कहते अच्छा जीत गए भाई तुम आज अभी जीत गए, ऐसा तो नहीं है। तो उन्होंने अपना होमवर्क किया हुआ था। होमवर्क शब्द कब लगाते हैं? जब आपको पहले से पता हो किसी चीज के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन। अच्छा ये पिच ऐसी है, अगर पहले यहां पर गेंदबाजी करेंगे तो हमें बेनिफिट मिलेगा, जो बैटिंग करेगा पहले उसको बेनिफिट नहीं मिलेगा, बाद में जो बैटिंग करेगा उसको बेनिफिट मिलेगा। ये इनका होमवर्क है, चीज को समझने का होमवर्क है, एनालिसिस। तो उसके सेंस में आपको लगाएंगे कि they Australia had done their homework. Preparation नहीं, preparation तो सबने करी, होमवर्क किया। होमवर्क इसलिए लगाएंगे क्योंकि उन्होंने सारी चीज को समझा और डिसाइड किया कि फील्डिंग बाद में लेंगे, तो उन्होंने होमवर्क किया। बेस्ट नहीं, preparation नहीं, ड्यूटी नहीं, एनालिसिस नहीं, उन्होंने अपना होमवर्क किया था। और होमवर्क करने का मतलब उन्हें पहले से चेक किया, जांचा कि अगर हम जीते तो हमें क्या करना चाहिए। हो सकता है इंडिया अगर क्रिकेट, इंडिया अगर टॉस जीतती, हो सकता है तो इंडिया भी वहां पर फील्डिंग लेती, और हो सकता है अगर इंडिया फील्डिंग लेती तो इंडिया जीत भी जाती। अब हो सकता है मैं तो कुछ भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं। हम लोगों ने यहां तक पहुंच गए। क्वेश्चन नंबर पांच, अरे यार क्वेश्चन नंबर पांच भी लगाया मैंने, ये पांच का वो रह गया लगाना जी, यहाँ पर पैराग्राफ होता है ना, पैराग्राफ लगाना रह गया पांच का, कोई बात नहीं, समझ गए, चलो चार ही समझते हैं, पांच का पैराग्राफ नीचे रह गया, वो पीपीटी में लगाना भूल गया मैं। पहले बताओ समझ में आया? दिल में दर्द सारा खत्म हो गया। <laughs> हंसी मजाक से हम लोगों ने सीख लिया। देखो अपना काम है, हमें सीखना है तो टेंशन लेनी नहीं, लेकिन हाँ मैं सिखाता रहूंगा, आप चिंता नहीं करो। चीजें मैं आपको अपडेटेड देता हूं। आ जाओ एक और अपडेटेड चीज, ये आज ही का एडिटोरियल है और आज के एडिटोरियल में हमने दो आर्टिकल पढ़े थे, तीसरा एक और आर्टिकल है जो कि इंडिया की रोड को लेकर है। ये, ये आपके सामने आ, है आ, पूरा का पूरा पैराजंबल क्वेश्चन। तो आप दोस्तों पैराजंबल को करेंगे A B C D E, इसको रिप्लेस करके एक आगे पीछे करो और बताओ कि क्या इसका सही सीक्वेंस बनेगा दोस्तों, ठीक है। ये लो, चलो देखो करेंगे सब लोग।
ओके, हो गया दोस्तों, समझते हैं। They go hand in hand with the country's modernization and impressive economic progress. किसकी बात कर रहे हैं पता नहीं, लेकिन इस तरीके के जो सेंटेंसेस होते हैं आप क्लू नोट करेंगे। दे लिखा हुआ है तो ये प्रोनाउन है, इतना समझ में आ गया। With strong helmet producers, car manufacturers, big tech and large road investments. India के जो रोड्स हैं आर अ पैराडॉक्स, वो एक पैराडॉक्स है। पैराडॉक्स का मतलब होता है विरोध, विरोधाभास, कि दो तरीके की चीजें हैं, फॉर एग्जांपल पॉजिटिव भी है तो नेगेटिव भी है, उसे कह देते हैं ये पैराडॉक्स है। इन दिस कॉन्टेक्स्ट इंडिया जो है has some of the greatest opportunities है इंडिया के पास to build a strong road safety management framework. They represent an enormous and growing opportunity to commute. और वो रिप्रेजेंट करते हैं कि बड़ी अपॉर्चुनिटी है कम्यूट करने की। कम्यूट मतलब ट्रैवल करने की, कनेक्ट करने की, to transport and travel, transport और ट्रैवल करने की। अगर आप देखो तो वो एक वो दे लिखा था, एक ये दे लिखा हुआ है, वो भी प्रोनाउन था, ये भी प्रोनाउन है। ये दे जो बात करें इंडिया के रोड्स की बात कर रहे हैं ना, ये बताओ इतना सबको क्लियर हो रखा है कि यार ये रोड्स की ही बात हो रही है, शुरुआत जो बन रही है वो हमारी यहाँ पर सी से बन रही है। एक बार सब लोग देखो, शुरुआत जो है हमारी सी से बन रही है। सी में दिया है नाउन रोड की, और एक प्रोनाउन ये है और एक प्रोनाउन ये है। तो जब दो प्रोनाउन है आपको मालूम है नाउन के बाद प्रोनाउन आएगा, लेकिन इन दोनों प्रोनाउन में पहले क्या आएगा, बड़े ध्यान से देखो। आपने कहा इंडिया के जो रोड्स हैं वो पैराडॉक्स हैं, ठीक है, वो रिप्रेजेंट करते हैं इनॉर्मस और ग्रोइंग अपॉर्चुनिटी को, they go hand in hand. तो आप दोनों ही चीजों को देखोगे अगर तो आपको समझ में आएगा। पहले आप ये लगाओगे कि वो जो रिप-, जो रोड्स हैं वो रिप्रेजेंट क्या करते हैं, वो रोड्स बताते क्या हैं, उसके इंट्रोडक्शन वाली जो बात है वो आप देखोगे तो इंट्रोडक्शन वाली बात ई में मिल रही है, ना कि ए में। ए में और स्पेसिफिक बात कर रहे हैं कि जैसे जैसे इकोनॉमिक प्रोग्रेस हो रही है रोड्स भी वैसे वैसे बन रहे हैं, कि इसकी बात को कह रहे हैं। तो आप सी के बाद ई लगाओगे ना कि ए, तो पहले ई आएगा फिर ए आएगा। बताओ पेयर बना यहां तक कि जो रोड्स हैं इंडिया के वो पैराडॉक्स हैं, वही जो रोड्स हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं एक इनॉर्मस और ग्रोइंग अपॉर्चुनिटी, बड़ी और बढ़ती हुई अपॉर्चुनिटी जिससे कि कम्यूट किया जा सकता है, कनेक्ट किया जा सकता है, to transport and travel, transport करने के लिए, ट्रैवल करने के लिए, they go hand in hand, और वो साथ के साथ आगे बढ़ते हैं with the countries modernisation and impressive economic progress में साथ के साथ बढ़ते हैं। और इसी संदर्भ में इन दिस कॉन्टेक्स्ट अब बनेगा डी, अब बनेगा डी इस संदर्भ में, इन दिस कॉन्टेक्स्ट इंडिया जो है has some of the greatest opportunities है to build a strong road safety, strong road safety management framework, एक strong road safety management framework बनाए विद स्ट्रॉन्ग हेलमेट प्रोड्यूसर्स हो, कार मैन्युफैक्चरर्स हो, big tech and large road investments हो, ये सब कुछ किया जा सकता है। And this is how we have created the correct pair. ये आपका करेक्ट पेयर बन गया। बताइए सबको समझ में आया? कमेंट करके एक बार सब लोग बता दें, सबको क्लियर हो गया, सबको समझ में आया? एक सवाल यहां पर आ रहा था कि सर मैं ग्रामर कैसे स्ट्रॉन्ग करूं। बाबू ये जो यूट्यूब पर क्लास होगी ना, इस पर तो मैं रेगुलर प्रैक्टिस कराऊंगा। जिसको भी बेसिक पढ़ना है ना, किसी को भी, तो मेरी दोपहर दो बजे Unacademy पर पेड क्लास होती है, दोपहर दो बजे वाली पेड क्लास, उसको ज्वाइन करना, आपकी बेसिक जो ग्रामर है वहां से कवर होगी। कवर करना बहुत जरूरी है बेसिक ग्रामर। मैंने फोर्टी डेज वाले प्लान में भी यही बताया आपको, basic grammar, basic vocab knowledge, basic reading, basic हर एक चीज का पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि यूट्यूब पर तो हम सिर्फ प्रैक्टिस ही कर पाएंगे, हम बेसिक नहीं पढ़ पाएंगे। बेसिक के लिए आपको एक पेड क्लास ज्वाइन करना जरूरी है, जरूर ज्वाइन कीजिए एक पेड क्लास। दोपहर दो बजे मेरी चलती है Unacademy पर। जैसे मेंस पढ़ाता हूं तो मेंस भी सुबह नौ बजे चलती है और दोपहर दो बजे चलती है आपकी, आ, एडिटोरियल थ्री सिक्सटी फाइव के नाम से, आ, पेड क्लास। चलो अपना ये वाला हो गया दोस्तों, हमने इसे सीख लिया यहां पर, ठीक है। अब आप लोगों के लिए दोस्तों मैंने कुछ फिल इन द ब्लैंक्स बनाए। डेली सुबह सात बजे द हिंदू एडिटोरियल पढ़ाता हूं। जो बच्चे इस क्लास में नए हैं ना, कल आप द हिंदू एडिटोरियल देखने जरूर आना लाइव। कल सुबह लाइव आना द हिंदू एडिटोरियल देखने, एडिटोरियल सेशन देखो तो रीडिंग एबिलिटी इंप्रूव होगी, वो इंप्रूव होगी तो इस टाइप की क्वेश्चन कर पाओगे। जैसे कि देखो दोस्तों, ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए दिया है, देखकर कोई एकदम देखोगे तो बड़ा सा लगेगा क्वेश्चन, बट ये वो वर्ड है जो रेगुलरली हम एडिटोरियल में पढ़ते हैं, वहीं से मैंने बनाया, सब करंट से रिलेटेड चीजों में लेकर बनाता हूं मैं। अभी दो या तीन दिन पहले का ही एडिटोरियल मैंने करा था म्यांमार वाला, कितने लोगों को याद है? मैंने सेम उसी से ही क्वेश्चंस बनाए। म्यांमार वाला आया था, म्यांमार था, जुंता है, उसमें मिलिट्री ने कब्जा कर रखा है पूरा, याद है कितने लोगों को याद है बताना? उसी में से सारे मैंने फिल इन द ब्लैंक्स बनाए। देखो जरा, इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, डू इट।
समझ लिया, सोच लिया। अब जरा समझ के देखते हैं, आपने सबने समझा क्या बना। ऑप्शन नंबर ई कई सारे लोगों ने बता दिया, दैट इज यूनिलेटरल। यूनिलेटरल का मतलब होता है मनमाने ढंग से कोई काम करना। देखो जरा, द रीसेंट एक्शंस, हाल ही में जो एक्शंस लिए गए हैं of the three brotherhood alliance के द्वारा, ये जो एक्शंस हैं वो हाईलाइट यानी बताते हैं, शो करते हैं, हाईलाइट करते हैं the dash nature of the conflict in Myanmar. Myanmar में जो डैश नेचर है उस कॉन्फ्लिक्ट का, उस कॉन्फ्लिक्ट के उस घटना, उस नेचर को बताते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिंग। और ये चीज ये शो करती हुई है, वो जो नेचर होगा उसका किस प्रकार का वही बताएगा, वो डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है कि एक बदलाव हो रहा है, एक शिफ्ट, एक बदलाव हो रहा है इन पावर डायनामिक्स में। अभी जो पावर है वो किसी एक हिस्से पर, एक ग्रुप पर होगी, वो पावर के डायनामिक्स में पावर अब वो बदल रही है, ये बदलाव दिख रहा है along the countries border regions में। तो यानी कि कुछ ऐसा नेचर है जो धीरे-धीरे बदल रहा है। अब आपको समझ में कॉन्फ्लिक्ट का नेचर कैसा है जो धीरे-धीरे बदल रहा है। क्या ये यूनिलेटरल का कहीं से लेना देना बना, मनमाने ढंग का है, ये क्या बन रहा है? ये तो कुछ ऐसी चीज दिखा रहा है कि कुछ धीरे-धीरे हो रहा है, डेमोन्स्ट्रेटिंग अ शिफ्ट, एक शिफ्ट हो रही है पावर डायनामिक्स में। तो इस शिफ्ट के लिए आप क्या मनमाने ढंग का बना पाओगे? नहीं बना पाओगे। इन ट्रांजिजेंट, ट्रांजिजेंट का मतलब है कोई चीज जो क्षण भर की होती है, ठीक है। इन ट्रांजिजेंट का मतलब एक व्यक्ति जो बिल्कुल भी किसी भी चीज से अग्री होने के लिए राजी ही नहीं है, वो बिल्कुल अखड़े लड़ा हुआ, अकड़ा हुआ, नहीं यही होना चाहिए, बदलने के लिए राजी नहीं है। अगर बदलने के लिए राजी नहीं है तो शिफ्ट कैसे हो सकता है? यानी वो उसका नेचर ऐसा तो नहीं होगा इन ट्रांजिजेंट, ये गलत हो गया है ना, गलत हो गया। अगला है दोस्तों नेसेंट। नेसेंट का मतलब एक व्यक्ति जो बिल्कुल किसी फील्ड में नया नया है, उसको एक्सपीरियंस कम है, उसका तो लेना देना ही नहीं बना कि कोई चीज नया नया है, उसको एक्सपीरियंस कम है, है ना। जो नया नया होता है, एक्सपीरियंस कम है, उसके सेंस में इसको लगाते हैं नेसेंट। आपका गड़बड़ हो गया। एफीमेरल दिया हुआ है दोस्तों, जिसका मतलब है कोई भी चीज थोड़े समय के लिए हो रही है, वो कह देते हैं वो एफीमेरल है। कोई चीज एग्जिस्ट कर रही है थोड़े समय के लिए, for a very short period of time, तब लगाते हैं एफीमेरल, तो उसका लेना देना भी नहीं बन रहा। अब बचता है सिर्फ एक word, that is attritional. Attritional का मतलब है कोई भी चीज जो किसी भी चीज की, कोई भी चीज ऐसी जिसकी इफेक्टिवनेस और स्ट्रेंथ धीरे-धीरे घट रही है, धीरे-धीरे कम हो रही है, तो उसका नेचर अगर एट्रिशनल नेचर है तभी हम कहेंगे कि हाँ धीरे-धीरे वो घट रही है, धीरे-धीरे कम हो रही है, धीरे-धीरे बदल रही है, धीरे-धीरे चेंज हो रही है। अब वहां लगाते हैं एट्रिशनल। तो ये एट्रिशनल नेचर होगा कॉन्फ्लिक्ट का, झगड़े का नेचर कैसा होगा, एट्रिशनल, बदलाव करता हुआ, तभी तो वो दिखाएगा कि एक शिफ्ट हो गया है इन द पावर डायनामिक्स में along the countries border region. That is why option number D जो है इसका करेक्ट आंसर बना। अब आप ये समझ रहे हो द हिंदू एडिटोरियल सेशन क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? और ऐसा नहीं होता एकदम से आप सब कुछ सीख जाओगे, but yes it takes time. लेकिन रेगुलर मेहनत करोगे, कड़ी मेहनत कर रहे हो और सही डायरेक्शन में मेहनत कर रहे हो दोस्तों, तो आप इस सब कुछ कर ले जाओगे, आपको फिर कोई दिक्कत नहीं है। बट सही डायरेक्शन में मेहनत बहुत जरूरी है। समझ में आया ना बाबू? वेरी गुड, ठीक है। आज के सेशन को दोस्तों हम इसे इतना ही रखते हैं, ठीक है। बाकी कुछ क्वेश्चंस ये आप देखोगे तो आपको होमवर्क में मिल जाएंगे, या पीडीएफ डाउनलोड करो, मैंने एक क्वेश्चन मैंने बना रखे हैं, सारे क्वेश्चन ले लेना होमवर्क में। मेरा देखो आप लोगों को एक ही चीज कहना है कि जब आप पढ़ाई करो तो सही डायरेक्शन में पढ़ाई हो जाए। अब मैं आपसे मिलूंगा कब, मैं आपको बताता हूं। अब आपकी क्लास कल नहीं होगी, आज है डे वन, कल डे टू है, कल क्लास नहीं, परसों क्लास होगी, तो परसों आपको डे थ्री देखने को मिलेगा। समझ गए? 45 डेज का मतलब ये नहीं कि 45 दिन मैं पढ़ाऊंगा, 45 डेज का मतलब है कि 45 दिन आपको पढ़ना है, सही है, 45 दिन आपको पढ़ना है। तो यूट्यूब पर क्लास हर ऑल्टरनेटिव डेज पर मैं करता रहूंगा। तो आपके सामने डे वन है, डे वन के बाद दोस्तों हम मिलेंगे डे थ्री में, ठीक है। आज डे वन है, कल हालांकि डे टू की भी क्लास करेंगे। आप में से सभी बच्चे Unacademy पर ना मेरी प्रोफाइल में ना कल मैं एक टेस्ट लूंगा, उस टेस्ट में मैंने आपको बताया ना Unacademy की कुछ बुक्स हैं जो वन टू थ्री अगर टॉप में आओगे तो मैं उसको, उनको बारह किताबें हैं, english की तीन है, तीन मैथ्स की है और तीन ही, आ, रीजनिंग की है, तीन ही रीजनिंग की और तीन ही आपकी जीए की भी है, करंट अफेयर्स की। जो वन टू थ्री आएंगे तीनों को मैं भिजवा दूंगा, तीन बच्चों को, ठीक है। तो आप सारे के सारे जरूर आना ऐसे करके, तो ये आप लोगों के लिए बेनिफिट है। और इसके लिए कैसे आओगे, Unacademy लर्निंग ऐप पे नहीं हो तो आ जाना, मेरा नाम ढूंढना Vishal Parihar, ठीक है। वहां पर एक सेशन लगा होगा SBI clerk के लिए एक्सपेक्टेड पेपर करके, तो उसको आप एनरोल कर लेना। एनरोल करने के लिए कोई कोड मांगे, ये कोड लगा देना AVP, आप एनरोल हो जाओगे, ठीक है, एनरोल हो जाओगे। क्लास कब होगी? कल पांच बजे ही होगी, इक्कीस नवंबर। ये आपका क्लास बीस पच्चीस मिनट की क्लास होगी कल कल के लिए, ठीक है। परसों फिर यूट्यूब पर मिलेंगे, यूट्यूब पर मुलाकात परसों होगी, बाकी कल हम यूट्यूब पर मुलाकात करेंगे मॉर्निंग में सुबह सात बजे द हिंदू एडिटोरियल के सेशन में, ठीक है दोस्तों। Thank you, thank you very much. कोई बात कहनी है, कोई सवाल है, बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में बताइए, कोई समस्या है वो मुझे बताइएगा, मैं उसका समाधान जरूर करूंगा। मेरा प्यारा सा हार्ट आप लोगों के लिए, आप सभी लोगों का सिलेक्शन जरूर होगा, मैं आपके साथ में हूं। लाइक बटन में जरूर प्रेस करना अच्छा लगे तो। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।